Lalu Yadav ने बहुत कुछ बेचा है और बहुत कुछ खरीदा है, इसीलिए उनकी आदत हो गई है बेचने और खरीदने की। नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के ट्वीट पर अब BJP बिहार के प्रदेश अध्यक्ष dilip jaiswal ने तंज कसा है। जी हां, बता दें कि आज आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का एक ट्वीट सामने आया और इसके बाद अब विपक्ष Lalu Yadav के इस ट्वीट को लेकर के उन पर हमलावर होती नजर आ रही है। पहले हम आपको Lalu Yadav द्वारा किया गया वो ट्वीट बता देते हैं। आपके स्क्रीन पर Lalu Yadav की तरफ से जो ट्वीट किया गया है वो नजर आ रहा होगा। देखिए, देश में रेल को लेकर के जो मामले हैं वो लगातार मुद्दे बनते जा रहे हैं और ऐसे में आरजेडी सुप्रीमो ने एक ट्वीट किया। इस ट्वीट में आप देख पा रहे होंगे जहां Lalu Yadav ये कहते नजर आ रहे हैं, 10 वर्षों में मोदी की एनडीए सरकार ने रेल का किराया यानी कि भाड़ा बढ़ा दिया, प्लेटफॉर्म टिकट का दाम बढ़ा दिया, स्टेशन बेच दिए, जनरल बोगियां हटा दी, बुजुर्गों को मिलने वाला लाभ खत्म कर दिया गया, सेफ्टी सिक्योरिटी घटाने पर रोज हादसे हो रहे हैं, फिर भी कहते हैं रेल घाटे में है, अब ये कहीं रेल की पटरियां ना बेच दे। तो आरजेडी सुप्रीमो ने का पोस्ट किया और इस पोस्ट के बाद विपक्ष यानी कि BJP की तरफ से प्रतिक्रिया भी सामने आ गई है। देखिए, Lalu Yadav एक समय में रेल मंत्री हुआ करते थे और रेल में एक मामले को लेकर के वो दोषी भी पाए गए थे, पर अब जाकर के जब Lalu Yadav विपक्ष की सरकार में बैठे हैं, महागठबंधन के आ, सुप्रीमो बने बैठे हैं Lalu Yadav, तो इसके बाद अब लगातार पीएम मोदी और नीतीश कुमार पर हमलावर होते हैं। बिहार में आपराधिक घटनाओं को लेकर भी Lalu Yadav जो सरकार है एनडीए की डबल इंजन की बिहार में, उस पर हमलावर होते नजर आते हैं। तो ट्रेन यानी कि रेल में जो लगातार हादसे बढ़ रहे हैं, ट्रेन के किरायों के दाम बढ़ा दिए गए, प्लेटफॉर्म टिकट के दाम बढ़ा दिए गए, तो इस पर तंज कसा Lalu Yadav ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर और ये कह दिया कि कहीं अब ये रेल की पटरियां ना बेच दे। इस पर BJP की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आई है, dilip jaiswal का क्या कुछ कहना है, हम आपको उस वीडियो के साथ छोड़े जा रहे हैं।
हाँ।
सर, हरियाणा और जम्मू कश्मीर के एग्जिट पोल को कैसे देखते हैं? कांग्रेस का कहा जा रहा है कि आगे निकल रही है कांग्रेस।
देखिए, राजनीति में जो है अलग अलग माहौल, अलग अलग बातें, अलग अलग सिचुएशन आते रहता है। और जम्मू हरियाणा में और जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ने काफ़ी मेहनत किया है और उसका रिजल्ट भी आएगा।
Lalu Yadav ट्वीट किया सर कि अब प्रधानमंत्री रेल का पटरी बेच देंगे, प्लेटफॉर्म टिकट बढ़ा दिया।
लालू असल Lalu Yadav को पहले से बेचने की आदत है, इसीलिए वो इस तरह की बात करते हैं। उन्होंने बहुत कुछ बेचा है, बहुत कुछ खरीदा है ना, इसीलिए।
सर, हुकुमदेव नारायण यादव।
चलिए।